झुंझुनूं के सदर थाना इलाके के बाकरा गांव में 28 अगस्त को मिली एक मजदूर की लाश के मामले में अब मृतक की पत्नी ने सदर थाने में हत्या का मामला दर्ज करवाया है। पुलिस जानकारी के मुताबिक 28 अगस्त को सुबह बाकरा गांव में स्थित मोदी मिष्ठान भंडार के पीछे उसी दुकान पर काम करने वाले राणासर निवासी राजेंद्र मीणा की लाश मिली थी। उस वक्त भी परिजनों ने संदिग्ध मौत मानते हुए रिपोर्ट दी थी, लेकिन अब मृतक राजेंद्र मीणा की पत्नी ने दुकान मालिक बाकरा निवासी सुरेंद्र मेघवाल के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज करवाया है, जिसमें उसने आरोप लगाया है कि उसके पति राजेंद्र ने 27 अगस्त को उसे फोन कर बताया था कि उसके पति ने जब सुरेंद्र से अपनी मजदूरी मांगी तो उसने राजेंद्र से झगड़ा किया और जान से मारने की धमकी भी दी थी। उससे अगले दिन ही उसकी लाश मिली। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।